Indian idol जो कि एक सिंगिंग रियलिटी शो है, उस पर हमेशा से इल्ज़ाम लगते आए हैं कि ये शो रियलिटी को छोड़कर बाकी सब मसाला ऑडियंस को देता है। इस शो पर हमेशा से फेक होने के इल्ज़ाम लगते आए हैं और एक बार फिर से इंडियन आइडल शो पर ऐसा ही कुछ हमें देखने को मिलता है दोस्तों। Indian idol season 14 शुरू हो चुका है, जहां जो सिंगर्स हैं वो पहले भी कई शोज में नज़र आ चुके हैं, जैसे कि Shubhadeep Das जो कि indian idol season 11 में आए थे और काफ़ी आगे तक इस शो पर गए थे और फिर इन्होंने एक बंगाली भाषा में राइजिंग स्टार शो पर विनर का खिताब जीता है और ये सारे गामा पा में भी जा चुके हैं। अब वे फिर से indian idol season 14 में आए हैं, जहां उनका नाम Shubhadeep Das से अब शुभदीप चौधरी कर दिया गया है। जी हाँ, शुभदीप के आगे जो दास लगाया जाता था उसे हटा दिया गया है इस शो के लिए और इस शो पर उनका नाम है शुभदीप चौधरी, ओनली शुभदीप चौधरी। वैसे क्या आपको पहले से पता था कि शुभदीप आ, अपने नाम के आगे चौधरी लगाते हैं? क्योंकि उनकी जो सोशल मीडिया प्रोफाइल्स हैं जैसे कि यूट्यूब पर या फिर इंस्टाग्राम पर, उन्होंने अपना नाम सिर्फ Shubhadeep Das ऑफिशियल मेंशन किया है। तो indian idol का एक कुछ आ, अपनी तरफ से ऐड किया गया आ, हो सकता है कि अब शुभदीप जो कि बार बार कई शोज़ में जा चुके हैं, इसलिए उनका नाम बदल कर अब सिर्फ शुभदीप चौधरी रख दिया गया है इस शो के लिए। वैसे आप इन्हें पहले से जानते हैं और इनके गाने पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ये कुछ अपडेट थी जो मैंने आपको दी है। Thanks for watching. For more update subscribe now.